How to fix OnePlus 7 Pro auto brightness issues problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है वन प्लस के जो मोबाइल है उसमें auto brightness issues problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके जो ब्राइटनेस है, ठीक है, ऑटो ब्राइटनेस काम नहीं कर रहा है, ऑटो ब्राइटनेस यहाँ पे चल नहीं रहा है, ठीक है, आप बाहर जा रहे हैं अंदर आ रहे हैं, आपका ब्राइटनेस सेम ही है, तो इस तरीके का कुछ इशू आ जाते हैं जब आप ऑटो ब्राइटनेस को ऑन करके रखते हैं लेकिन ऑटो ब्राइटनेस काम नहीं करते। तो अगर आपके साथ भी यही प्रॉब्लम हो रहा है तो वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें तो आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों वन प्लस के जो डिवाइस है उसका ऑटो ब्राइटनेस दोस्तों काफ़ी बढ़िया से काम तो करते हैं, लेकिन कभी कभार जो है बग प्रॉब्लम हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या करना होता है आपको, सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करना है। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद मोबाइल कैश वगैरह को क्लीन करना है, ठीक है, मोबाइल कैश वगैरह को क्लीन करना है। तो आप सबसे पहले तो ये चीज़ कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट पे जाइए दोस्तों, आपके डिस्प्ले पर एडेप्टिव ब्राइटनेस को ऑन कर दे, तो ये एक हिसाब से दोस्तों यहाँ पे सेट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग इस तरीके से ही काम करते हैं। अगर काम कर जाते ठीक है, अगर अभी भी काम नहीं कर रहे, आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, आप दोस्तों यहाँ पे डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। सिस्टम पर जाइए, नीचे जाके सिस्टम अपडेट पर क्लिक करें और सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए, ठीक है। जैसे ही दोस्तों आप सॉफ्टवेयर अपडेट करोगे, आपका जो ब्राइटनेस इशू है ऑटो ब्राइटनेस का, वो फिक्स्ड हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों सॉफ्टवेयर ऐसा जो है सॉल्यूशन है, सॉफ्टवेयर अपडेट आपके सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। तो ऑटो ब्राइटनेस का जो इशू है उसको फिक्स करने के लिए आप रिस्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पे डिवाइस कैश को क्लियर करें, ठीक है। अगर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या फिर कोई बैड एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल किया हुआ है मोबाइल पे, तो वो बैड एप्लीकेशन को आप जो है डिलीट करें, ठीक है। बैड एप्लीकेशन दोस्तों यहाँ पे वो एप्लीकेशन होते हैं जो आप कोई भी अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल करते हैं, तो उन सबको डिलीट कीजिए एंड then check करके देख सकते हैं। तो इन सब से दोस्तों आप ऑटो ब्राइटनेस का जो इश्यू है उसको फिक्स कर सकते हैं। बाय एनी चांस दोस्तों अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो आप दोस्तों जाइए अपने प्ले स्टोर में और सर्च कीजिए ऑटो ब्राइटनेस, ऑटो ब्राइटनेस सेटिंग, ठीक है। तो ऑटो ब्राइटनेस स्विच का जो ऑप्शन है आपको मिल जाएगा यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। तो आप इसको जो है इंस्टॉल कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। इसका दोस्तों रेटिंग जो है थोड़ा सा कम है, तो आप ऑटो ब्राइटनेस इस वाले को ले लीजिए। 4.1 रेटिंग है, टेकन टेन के रिव्यूज़ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको भी एज डिफ़ॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बटन भी मिल जाएगा और आप यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी दोस्तों आपके बहुत काम आएगा, तो आप ये भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट सॉफ्टवेयर अपडेट करते वक्त प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको ऑटो ब्राइटनेस का इशू है तो ये सॉल्यूशन आप फॉलो कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.